नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ दोस्तों देख सकते हैं कि तरुई के पौधे हैं इसको कहीं कहीं पर नेनुआ और ऐसे अनियक नामों से इनको जाना जाता है तो आज हम दोस्तों बात करेंगे इन्हीं के विशय पर यदि आपने भी अपने घरों में नेनुआ तरुई के पौधे लगा रखे हैं और उनमें दोस्तों फल फुल नहीं आ रहे हैं तो आपको आज हमें कैसा बहतरी इन फटिलाइजर के विशय में जानकारी देंगे जिसको डालने के बाद आपका जो नेनुआ का प पहले ही जानकारी दे दिया है यह जब पौधा बहुत छोटा था लगभग 10-15 दिन खा था तब हमने आपको इन्फोर्मेशन के सांथ यह जानकारी दे थे और एक फटिलाइजर डालने के विशय में बताया था और अब यह दोस्तों पौधा बढ़ा हो गया और इसमें दिखाई देगा बस आपको वीडियो को पूरा देखना है और जो भी इन्फोर्मेशन आपको लेना है और सांथ में दोस्तों अपने पौधे पर अपलाई करना है तो चली दोस्तों बताते हैं पहले हम पौधे के विशय पर जान लेते हैं ज़्यदा तर दोस्तों देखा तो नेनुआ भारत के सभी जगों पर खाया जाता है जिसके कारण जो इनका rate है जो price है वो हमें अच्छा खासा देखने को मिलता है और इनका एक यही कारण होता है दोस्तों कि लोगों द्वारा इनको अपने घरों में लगा जाता है एक और कारन हो सकते है दोस्तों कि यह इसे एक बार आप लगा देते हैं तो आप लगभग 1-5.5 साल तक इन में फसल लेते रहते हैं तो चलिए बता देते हैं आपको फटीलाइजर के विश्जब पे तो दोस्तो इसके लिए आपको ले लेना है लगभग 1500-200 ml पानी साथ में आप जो ये लार रंग के चीज देख रहे हैं ये दोस्तो पोटास है इसको आप लोकल के खाद दुकानों से बड़े हसानी तरीके से ले सकते हैं तो ये दोस्तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से दिखाई देता है एक पोधे के लिए लगभग हम एक तीहाई चम्मस का उप्योग करेंगे देख सकते हैं कुछ इतनी मातरा में आपको ले लेना है जो कि मैं इसे आप पानी में डालने माला हूँ आप भी दोस्तो कुछ इसी तरीके से इतनी मातरा पानी लेने के बाद इतना मातरा में दोस्तो पोटास ले लेना है इसको दोस्तो पानी में कुछ इस तरीके से अच्छे से मिक्स अप कर लेना है लगभग 30-40 सेकेंड कि इसको अच्छी से अपने चमस से दोस्तो इसको मिक्सप कर लिए जो पानी और जो पोटास है वो अच्छी तरीके से मिलने के बाद देख सकते हैं इनका जो कलर है वो हलका सा दोस्तो रेड रंका हो चुका है और चलिए अब हम चलते हैं पौधे के पा जो अब दोस्तो आपके भी पोधों में कुछ इस तरोई लगने लग जाएंगे और अच्छे खासे उन में बरहुतरी देखने को मिल जाएंगे तो यह ता दोस्ते छोटी सी इन्फरमेंसन आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए खोई भी कमेंट हो कोई भी सवाल हो कोई भी क्वेरी हो तो जरूर करे चैनल पर नहिंव तो असब ini को सब्सक्राइब करके बेल एकन को हिट जरूर करिए मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और जानकारी के साथ